Question No.21 integral class 12 exercise 7.2 से लिए गया है जिसमें cot x log sin x का integration हमारे को करना है तो यहाँ पर cot x log sin x dx का आपको integration करना है तो इसमें cot x log sin x जो है इसमें अगर log sin x को हम t मान लें तो इसका differentiation करने से हमारा यह question जो है बहुत easy हो जाएगा तो log sin x को जब हम t मानते हैं तो log sin x का हम differentiation करते हैं तो वो one upon my sin x आएगा फिर sin x का करेंगे तो वो cos x आएगा तो यह कुल मिला के cos x upon my sin x cot x dx बन गया और t का dt हो गया तो cot x dx जो है वो dt के equal है तो अब जो है cot x dx की जगा dt हो जाएगा और यह integration log t dt मे बदल जाएगा तो यह आई जो है बदल गया आपका cot x dx की जगा dt आने से और log sin x जो है sin x की जगा t log sin x की जगा t आने से यह हो गया t dt तो t का जो है integration होगा t square upon my 2 plus के c और नीचे जो है आपका t की value जैसे हम रखेंगे तो वह है आपकी log sin x तो यह हो गया वन अपान में 2 log sin x का square plus में c तो यही हमारा answer है उमीदा आपको यह question अच्छे समझ में आ गया होगा इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें